एक बार मैंने मेरे दोस्तों के साथ गोवा में मस्ती करने के लिए प्लैन बनाया हम सब इखटे हुए गोवा पहुँचे और होटल का रूम लिया वो भी बीच वीव वाला शाम को हम बीच के किनारे जाके बैठ गए उन समुदर की वेवस को देख कर उसकी अवाज को सुनकर मजा आ गया ऐसा लगा कि हो गया पैसा वसूल अब सेल्फी लेने के लिए जेब में हाठ डाला तो देखा कि मोबाईल ही गायब था अब समुदर की वाज कान से गयाब हो गई और आखों के सामने मोबाईल नाशने लगा कहां गया? किधर होगा? चोड़ी तो नहीं हो गया? अब गोवा का आनन गयाब होकर मेरा मन मोबाईल में घूमने लगा अच्छा बताओ, क्या आपके साथ भी कभी ऐसा हुआ है? जब हम अपनी डिजायर्स फुल्फिल करके खुशी हमें मिलती है तो वो भी इतनी फ्रेजाइल और शॉर्ट लिव्ड होती है कि किसी छोटे से इंसिडेंस के करण अचानक से गायब हो जाती है क्या ऐसी फ्रेजाइल शान्ती एक्च्छल में शान्ती है? मुझे लगता है इससे बैटर क्वालिटी की शान्ती तो अपनी डिजूटीस फुल्फिल करने में है जैसे एक फादर की बेटी की शादी है ना खाने की चिंता है ना सोने की पूरे दिन सूपर बिजी और फिर लड़की खुशी-खुशी विदा हो गई छे महीने बाद बेटी घर आई और उसने बताया कि वो ससुराल में बहुत सुखी है उसका पती देवता जैसा है सासु मा उसे बेटी की तरह रखती है ये सुनकर पिता को अपार शान्ती का नुभव हुआ क्योंकि उनकी जो फैमली की ड्यूटी थी वो फुल्फिल हो गई इस दूसी शान्ती में किवल अपनी डिजायर्स को फुल्फिल करने का स्वार्थ नहीं है बलकि अपनी डिजायर्स की पेरिफरी पूरी फैमली तक एक्सपैंड हो गई थी आईए अब हम इसको थोड़ा सा और एक्सपैंड करते हैं हमारे घर में काम करने वाले रामु भीया का बेटा बिरोजगार था और एडिक्शन्स में लगा हुआ था मुझे बड़ी दया आई मैंने अपने दोस्तों के साथ वहाँ पर एक स्मॉल इंडस्ट्री सेट अप करी वहाँ के सभी नव्यूगों को ट्रेनिंग दी कुछी महिनों में विलेज की सारी शकल ही बदल गई बहुत सारे नव्यूग को अब रोजगार मिल गया था ऐसा कार्य करके हम सब दोस्तों को असीम शान्ती का नुपव हुआ यहाँ कोई सेंसरी प्लेजर की क्रेविंग नहीं थी ना ही केवल अपने परिवार की ड्यूटिस को फुल्फिल करने की डिजायर थी बलकि यहाँ तो विजन हमारा ब्रॉडन हो करके पुरे समाज के लिए अच्छा करने का हो गया था यह ब्रॉडर विजन ही इस शान्ती को और निर्मल बनाता है अच्छा अब हम सोचते हैं कि क्या इसके बाद भी कुछ है क्या ऐसी कोई शान्ती है जो इससे भी ज़्यादा प्योर हो तो अब सुनते हैं सच्ची शान्ती के बारे में सच्ची शान्ती और डिजायर्स मुचली एक्स्लियूजिव होती है मतलब जहां डिजायर्स हैं वहां शान्ती नहीं और जहां सच्ची शान्ती हैं वहां कोई डिजायर नहीं ये चौथी प्रकार की सच्ची शान्ती वहीं है जहां कोई इच्छा नहीं है, सबके प्रती साम्मे भाव है, जहां हमाई दरश्टी व्यापक हो गई है, कोई सेल्फ इंटरस्ट नहीं रहा, इस शान्ती को जो अनुभव करता है, उसके लिए ये दुनिया एक विशाल सागर की तरह है, सागर में कितनी तरंगे हैं और कहां कहां है ये जानने का कोई विकल्प नहीं, यहां पूरी दुनिया एक सेल्फ रेगुलेटड कार खाने की तरह दिखाई देती है, इसमें कितने पुर्जे हैं और कहां कहां है ये जानने का कोई विकल्प नहीं, सच्च यहीं कुछ और नहीं वहीं है सच्ची शांती और यही शांती है हमारे जीवन का लक्ष और वास्ट विक्ता में असली धर्म